मेरे प्यारे देश्वासियों माय गौपर महराष्टर के जालना के डॉक्टर स्वपनिल मंत्री और केरल के पलककड के प्रहला राजगोपान ने आगर किया है कि मैं मन की बात मैं सडक सुरक्षा पर भी आपसे बात करूँ इसी महने 18 जन्वरी से 17 फरवरी तक हमारा देश सडक सुरक्षा माह यानी रोड सेफ्टी मंध भी मना रहा है सडक हाथ से आज हमारे देश में ही नहीं पूरी दुनिया में चिंता का विशय है आज भारत में रोड सेफ्टी के लिए सरकार के साथ ही व्यक्तिगत और सामुइक स्तर पर कई तरह के प्रयास भी किये जा रहे हैं जीवन बचाने के इन प्रयासों में हम सब को सक्रिय रूप से भागिदार बनना चाहिए साथियों आपने ध्यान दिया होगा border road organization जो सडके बनाती हैं उससे गुजरते हुए आपको बड़े ही innovative slogans देखने को मिलते हैं this is highway not runway या फिर be mr. late then late mr. ये slogans सडक पर सावधानी बरतने को लेकर लोगों को जागरूप करने में काफी प्रभावी होते हैं अब आप भी ऐसे ही innovative slogans या catch phrases माई गौर पर भेज सकते हैं आपके अच्छे slogans भी इस अभ्यान में उप्योग किये जाएंगे साथियों road safety की बारे में बात करते हुए मैं नमो एपर कोलकता की अपना दास जी की एक पोस्ट की चर्चा करना चाहूँगा अपना जी ने मुझे fast track program पर बात करने की सला दी हैं उनका कहना है कि fast track से यात्रा का अनुभवी बदल गया है इससे समय की तो बचत होती हैं टोल प्राजा पर रुकने केस payment की चिंदा करने जैसी दिक्कते भी खत्म हो गई है अपना जी के बात सही भी है पहले हमारे यहां टोल प्राजा पर एक गाड़ी को आउसतन साथ से आठ मिनिट लग जाते थे लेकिन फास्ट एक आने के बाद यह समय आउसतन सिर्फ डेड़ दो मिनिट रह गया है टोल प्राजा पर वेटिंग टाइम में कमी आने से गाड़ी के इंधन की बचत भी हो रही है इससे देश वाजियों के करीब 21,000 करोड प्रे बचने का अनुमान है यानि पैसे की भी बचत और समय की भी बचत मेरा आप सभी से आग रहे हैं कि सभी दिसान निर्दोस्ट का पानन करते हुए अपना भी ध्यान रखे और दूसरों का जीवन भी बचाएं